नमस्कार, आप देख रहे हैं पूर्वांचल संदेश। मैं हूं शिव कुमार चौधरी। आज हम दुबौलिया विकास खंड के अंतर्गत चिलमा परसन गांव में खड़े हैं, जहां पर एक परिवार है, गाड़ी चाल, चालक हैं और गाड़ी चला करके अपने बच्चों का पालन पोषण करते हैं। ज़मीन इनके पास कुछ भी नहीं है। ये इनके पीछे जो हम दिखाई पड़ रही है झोपड़ी है। झोपड़ी की स्थिति देख करके आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि परिवार के ऊपर क्या बीत रही है। बरसात हो तो पन्नी लगी होती है, ठंडक का महीना चल रहा है, ऐसे में छप्पर डाल करके यह परिवार जीवन यापन करने पर मजबूर है। परिवार का जो रा, राशन कार्ड तो मिलता है, लेकिन जो आवास की सूची है, पहले नाम था लेकिन बीच में नाम कट गया है, जिसके चलते इन्हें आवास नहीं मिल पा रहा है। पूरे चार परिवारों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। तो आज हम जो यहाँ के मालिक हैं, जो घर के मुखिया हैं, हम उनसे मिलते हैं और जानने जानने का प्रयास करेंगे आखिर इनको आवास क्यों नहीं मिल रहा है। भैया इधर आइए,
जी सर।
क्या नाम है?
शिव कुमार गौड़।
शिव कुमार गौड़ जी, आपका जो छप्पर है ये इस पर पन्नी लगी हुई है, ठीक है, छप्पर पूरा पुराना है।
जी सर। हाँ सर। पुराना है।
कितने परिवार हैं?
चार परिवार।
तो कैसे जीवन यापन हो रहा है?
वैसे बैठ के जीवन यापन हो रहा है।
ग्राम पंचायतों की खुली बैठक में आपने अपना प्रस्ताव दिया,
गए थे लेकिन कोई पहले नाम था उसके बाद नाम कट गया हमारा।
सूची में से नाम कट गया, तो आपको आवास नहीं मिल पा रहा है।
कट गया। नहीं मिल रहा।
कितने वर्षों से आप रह रहे हैं छप्पर में?
बहुत बरसों से।
बहुत वर्षों से रह रहे हैं।
बहुत बरसों से।
खेती होती है कि नहीं?
कुछ नहीं है सर।
क्या करते हैं आप?
गाड़ी चलाते हैं ड्राइवरी करके दिन भर गाड़ी चलाते हैं शाम को आके भोजन करते हैं
अच्छा, भोजन करते हैं। तो देखिए ये परिवार राशन कार्ड है, राशन कार्ड है।
हाँ लाल वाला है।
देखिए इनको राशन तो मिल रहा है, तो केंद्र व राज्य सरकार की जो योजनाएं हैं कि गरीबों के सिर पे छत जरूर हो, यह योजनाएं आज चिलमा बाजार के चिलमा परसन में देखने को मिल रही है कि ये गरीब परिवार है और इनके चार परिवार हैं। चारों परिवार को इस छप्पर में रात गुजारना पड़ रहा है, चाहे बरसात हो, ठंडी हो, गर्मी हो, जो भी हो। तो इनका दोष इतना है कि इनका जो सूची होती है उसमें नाम इनका कट गया है। नाम कटने की जानकारी कब हुई है?
अरे हम जान रहे हैं कि दो हज़ार सोलह में नाम कट गया।
अच्छा, 2016 में, और तब से आवास आपको नहीं मिला।
नहीं मिला।
जो ग्राम प्रधान लोग चुनाव लड़ते हैं, कुछ आश्वासन दिए आपको?
हाँ दिए हैं लेकिन अभी तक मिला नहीं अभी तक कोई।
अभी मिला नहीं है। तो देखिए ये परिवार थे और इनको अभी भी झोपड़ी में गुजारा करना पड़ रहा है। तो मेरी भी जो हमारे इस वीडियो को देखें, शासन प्रशासन से भी मांग है कि ऐसे गरीबों को आवास तुरंत दिया जाए जिससे इनके परिवार एक छत के नीचे रह सके। तो क्षेत्र की हर छोटी बड़ी खबर पाने के लिए हमारे फेसबुक पेज को एवं पीएस न्यूज बस्ती को सब्सक्राइब करें, पेज को लाइक करें। ऐसी खबरें हम लगातार आपको दिखाते रहेंगे। नमस्कार, धन्यवाद।